मेरी पत्मी के अलावा चार पुत्र वदुएं साथ पोते हैं एक पोती है और सब हमसी खुसी खेलते खाते यहां इसी मकान में रह रहे हैं एक मकान सामने दो बेटे वहाँ हैं हम मूल तहा रहने वाले पुराने दिल्ली के हैं यहां आए विया में 26 अलग और मैं सम्यक परकाशन चलाता हूँ राश्ट्र इस तर पर दिब बुद्धिस सुसाइटी ओफ इंडिया मेरा तायम बेटकरजी के साथ जुड़ा हूँ और उनोंने मुझे राश्य उपाध्यक्ष की जिम्बेदारी सौंपी हुई है बाकि समता बुद्धिविहार पर हम अपने सेवाएं देते हैं वहां बगर किसी पत्के देते हैं और सम्यक संबुध ते प्रेयाना के पूझे है। समराथ हशोक जिनने अपने प्राकरम्से अपने कल्यानकारी कारों के बलपर सारी दुनिया में सफलतम सम्ट के रूप में सफलता पाई वह मेरे आष्था के प्रतीक हैं वहुद्धिसत्व बाबा साहब डांग टरमबेटकर जो वरत्मान में सारी दुनिया को परभावित कर रहे हैं, वो हमारे आस्था के आधार हैं, ये महापुरुशों, और जितने भी महापुरुशों को बाबा साईब डाउक्टरम बेटकर मेहत दिया, पहचान दी, वो सब हमारी आस्था के आधार हैं, जो हमारी सफलता के लिए जिम्मेदार है सुबह प्राहतकाल उठना होता है चाहम रात वो लेड़ भी सो हैं तो सुबह करीब 6 बजी के करीब आँख खुल जाती है तो सुबहरी उठके प्राकर्तिक रूप से निवरित होकर हम पानी पीते हैं एक बोतल पानी पीने के बाद फिर मॉलिंग वाक के लिए निकल जाते हैं घर के पीछे ही बहुत सुंदर पार्क है वहां आदा घंटा पैदल चलना कुछ वयायाम करना जो घुटलों के लिए पेट के लिए बहुत जरूरी है आदा पौन घंटे के बीच में घर आ जाते हैं घर आते हैं तो तब तक प्राया अखबार आ जाते हैं उनका सबका ध्यन होता है और पहले से ही कुछ किताबे पुरूफ रिडिंग के लिए एडिटिंग के लिए पढ़ने के लिए रखी होती हैं उनमें फिर हम गोता लगाने लगते हैं उसके बाद में मैडम तब तक चाय ले आती हैं फी की चाय हम पीते हैं एतियात के तोर पर और इसी दोरान फिर टेलिफोनों का सिलसिला शुरू हो जाता है थोड़ी देर में परिवार जो बेटे हैं सब आकर यहां एकठे हो जाते हैं सम मिल करके नाष्टा करते हैं और उसके बाद तब तक नीचे जो हमारा संबक प्रकाशन का दफ्तर है वहाँ पर जो हमारे हाइली प्रोफेशनल जो स्टाफ है वह आ जाता है और उने के बीच में जा करके बस फिर तो सारा दिन उने के बीच में खो जाते हैं सारे दिन एडिटिंग का काम प्रूफ रीडिंग का काम यह करना है यह निकरना है यह काम प्राइटी पर है इसको तो बाद में भी किया जा सकता है इस तरीके के सारे काम चलते हैं और मित्रों से जो सहित्यकार है या अपने मिशन के और दूसरे आंजलन कारी हैं सारे दिन उनका आना जाना और मिलना चला रहता है तो इस तरीक से सारा दिन कब पूरा हुआ कुछ पता नहीं छे बज़े शाम को उपर आते हैं और छे और साथ के बीच में खाना खालिया जाता है उसके बाद में फिर लिखने पढ़ने का दोर शुरू होता है और जब तक नींद ना आ जाया थब तक को लिखने पढ़ने का काम शुरूर रहता है जोई गर्दन लटकती है तो हम अपनी टेबल सरका देते हैं और सो जाते है ये तो देनिक हमारी दिन चरिया है इसी तरीके से रोज एक-एक दिन करके जीवन में कम होता जाता है खाली से में तो हमारी लिए ऐसे समझो जैसे की चील के गोंसले में छीचड़ा बड़ा मुश्किल से मिलता है बगर फिर भी जब कभी भी समय मिलता है घर में बच्चे हैं गरम बोर्ड वगरा खेल लेते हैं और आज कल तो सबसे बड़ा टाइम पास का जो जरिया हो गया हो फेस्बूक है वाटसेप है उसके साथ भी चलता है बच्चों के साथ में टाइम गुजारना जादा अच्छा इसलिए लगता है कि उन्हें कुछ सिक्षा दैनी होती है तो उनसे हम सवाल करते है वह सवाल अ गोट काम आते हैं इस तरीके से हमारा जो कभी खाली समय मिलता है अलागि गोमना फिरना तो खाली अब शादी वियाओं वागेरा में जाना वह हो गया बाकि समय मिल नहीं पाता और जित्रा समय मिलता है वो बच्चों के नाम होता है हाँ होबी ज तो बहुत छोटे उमर से बहुत सारी मेरे साथ लगी रही और होबी भी बहुत महेंगी जैसे इस टाइम कलक्षन दुनिया भर के डांट इकठे का ना क्योंकि जोग्रफी का मैं स्टूडेंट था करने से कंट्री का नाम पता चलता है तो इस वजे से वो बहुत सोख मारा प्रवान चड़ा उस सीक साथ एक चीजे सिखे का ना सिक कॉइन क्लेक्षन मेरे पास आज भी बड़े बड़े ऑदबे भरे मेरे उनका वजन 25 किलो होगा दुनिया भर के जा भी हम गए वह से लेकर जो भी मित्र मेरा यहां था उनको सब को पता था कि मैं बोजी से मिलने जा रहा हूं तो वो जाते ही पूछेंगे अपनी कंट्री का सिक्का लाए क्या तो इस तरीके से बहुत सिक्के हमने ही कथे किये और परिवार में जितने भी सारे हमारे बच्चे हैं उनको नई नई चीजों से इंटरूस कराना नए म्यूजियम्स में ले जाना चाहिए वो नेच्वरल हिस्टी म्यूजियम हो चाहिए वो जू हो और दूसरे इंटर्टेनिंग गितने भी प्रोग्राम होते हैं साइन्टिफिक नोलिज गेन करने के वो दिखाना यह हमारे खुद के पहले खुद के लिए रहा बच्चों के लिए यह सब शोग चलते रहते हैं सम्यक परकाशन विधिवत रूप से आरंभ हुआ 1997 से मगर इसके शुरुवाती जो काम थे वो 1975 से आरंभ हो गए थे क्योंकि मेरा बच्च्पन बड़े बड़े जो समाज सुधारक हैं और सहित्तिकार हैं उनके साथ बैठने में बीटा उनके चडruं में बैठकर बहूत कुस चीखा उस lotta प्रहरुरत किया कि समाज को संगित गरने के करो वो उसके बाद और भी बहुत काम हुए मगर विदी वत्रुप से पूरी दफ्तार के साथ जिसे कह सकते हैं के होल टाइम ली वो काम शुरू हुआ सम्मेक परकाशन के पुष्टक परकाशन का वो 1997 से 1997 में हम जब विदेश गए थे तो वही पर किताब लिखनी शुरू कर सबसे बड़े हमारे धर्म गुरू हैं मास्टर शिंग यून जो ताइवान के महायानी गुरू है उनका परवचनुवा बड़ा करांतिकारी साहित्य के महतुपर उसका बहुत असर पड़ा और यहां बहरत में आकर पूरे फुल-फ्लेश तरी किसम साहित्य के काम में हैं तो वहां हमें लगातार तीन साल से सम्मानित किया जा रहा है सत्रा दो हजार सत्रा में हमें कांसे पड़क से सम्मानित किया गया दो हजार अठारा में हमको रजत पड़क यानि के सिल्वर मेंडल मिला और यह जो 2019 है अभी लास्ट वीक जो खतम हुआ है उसमें में हमें तुक में दुबारा रजद पदक मिला वो जो होता है साहित प्रफॉर्मेंस के लिए भी होता है जो आपका डिस्पले की स्टेंडर्ड क्या है उसके लिए होता है और उसकी ट्रेंणिंक हमें बच्पन से हैं और अब तो हमारे बच्चे भी सारे dominant हो गए हैं तो सम्मैक परकाशन की चोटा सा एक परीचे हैं और इसी को इसी परम्प्रा को आगे बढ़ाने के लिए अब हमारे बच्चे भी मैदान में आगे ड़् कि इस पूरे बहुजना अंदोलन को जितने भी आदिवासी हैं, शिडूल कास्ट हैं, बैकवर्ड हैं, इन सब को परभावित करने का ये एक जगा लाने का माददा अगर किसी में है तो उन ही में है, पिछले दिनों एक एक्सपरिमेंट उफ्तर परदेश में हुआ था, वो अन्यतर दुरलब चीजे हैं, तो आज हम कह सकते हैं कि हम तो बहुत पुराने समय से उनको देखते आ रहे हैं, उनके साथ काम भी किया है, राजनीतिमा आने से पहले भी, तो आज की तारिक में इंटरनेशनली रिनाउंड अगर कोई भारत वर्ष में बहुजन लीडर है, तो वो बहन मायवती हैं, और हमारी आस्था का आधार, और हमें भी प्रिरित करने वाली अगर कोई हैं, तो बहन मायवती हैं, जिन्होंने उत्तर परदिश में चार-चार बार सत्ता समालने के बाद ये रुत्बा हासिल किया है, ये हरे को नसीब नहीं है, खास दोर से परदेश के जब अध्यक्ष थे, दिल्ली का सबसे बड़ा रिपब्लिकन आंदोलन जो हुआ था, जेल भरो आंदोलन, 1964 में, तो उस समें पिताजी अध्यक्ष थे और वो तो 1967 में हट गए थे, मगर उसके बाद 1970 में मुझे दिल्ली परदेश का जनरल सेक्टिर रिपब्ल करेंगे और बोधिक, साहितिक, सांस्कृतिक काम करेंगे और विरोध हमारा किसी से नही है, हर एक का अपना काम करने का तरीका मेरा काम करने का तरीका यह है, जो दूसरे तरीके से काम करते हैं, उन से भी हमारा कोई दुराव नहीं है, कोई मतभेद नहीं है, कोई जिस लू जान आ गई तो तब समिंदिजार में अब जीवन लिला सबाब तब जीवन लिला सबाब मगर एक सपना जीवन का ये जरूर है कि अपने आख मुंदने से पहले इस देश के युवक को युवा शक्ती को जग जोड़ना है उन्हें उनके अतीत का उनके गोरवशाली अतीत का एहसास दिलाना है और घर घर में इतना साहित्ते पहुचा देना है कि हमारे जैसे लोगों के ना रहते हुए भी साहित्ते उनका जग जोड़ता रहे बस एक यही तमन्ना बाकी है आज भारत वर्ष के युवकों में जो एक पैठ बनी है उससे हमें आस बंदी है कि युवक अपने मादे के साथ दम के साथ अपने बुजर्गों को माबाप को भी साथ लेकर जब चलेगी तो समझो बात बन गई तो वो हमारा एक सपना है और मुझे लगता है कि वो ज्यादा दूर नहीं है पूरा होने को है मैं तो खाली इतने कह सकता हूँ कि भरपूर संबान मिलता है और हम भी उनको पूरा प्यार करते हैं बगर अधिक वो मेरे बारे में क्या सोचते हैं वो तो आप उनसे जानेंगे तो ही इमानदाराना प्रयास होगा वो ही बैतर पता पाएंगे मैं संदीप शान्त, शान्ती सुरूप गोजी का बड़ा बेटा और ये मेरी मिसिस किरन शान्त और ये मेरी बड़ी बेटी शाली नी शान्त जो और 90 स्टेंडर्ड में है और ये मेरा चोटा बेटा सम्मेट शान्त ये 90 स्टेंडर्ड में है और मैं अपने पिता जी के बार पर उनके अंदर जो अच्छे गुण है वो हमेशा लेना बुरे गुण कभी मत लेना तो वही इस चीज को हम फोलो करते हैं समाज में उठते बैठते हैं किसके अंदर क्या अच्छा है क्या अच्छा नहीं है वो सब देखते हैं जो अच्छा है वो हम लेते हैं उसको फोलो भी करते हैं और अच्छी चीज को हर किसी को फोलो करना चाहिए बुरी चीज को कभी फोलो करना चाहिए मैं एक हिंदू फैमिली से विलॉं करती थी शादी से बहले और मतलम और फिर मैं शादी के बाद बुद्धिश फैमिली में इंटर्डीउस हुई और मुझे यहां के इतना अच्छा लगा यहां के बुद्धिजम के बारे में जानके और पहुजन समाज का जो वो है इतिहास कि वो आए इस परिवार में आई और मैं उस हिंदू धर्म के जो पच्रों से उन्रीती दिवाजों से मेरा पीछा छुट सका और मैं कपिल सरुबाद बहुत अचारे शान्ति शान्ति सरुबाद जी का बीच का बेटा संदीब जी से छोटा यह मेरी वाइप दीप्शिखा यह मेरा बेटा मिलेंद्फ यह अर्पन और हमको सुरू से सिखाते हैं और सब इसे ही मेरो सिखाते हैं जो जोडना ही कोई कुछा भात के साथ है दुनिया सारा बुद्धी जीवी वर्ग है सब देखता है मैं बहुत प्राउट फिल करती हूं जब मेरी शादी हुई इस घर के अंदर पापा जी को हम पहले से ही जानते थे क्योंकि वो मेरे ग्रैंट फादर के बेस्ट फ्रेंड थे जब मेरे दादा जी इस घर मेरे अरिश पूरी इंडिया में नाम है वो बहुत ही अच्छा लगता है और प्राउड होता है अमें इस बात के ओपर की उन्होंने इतना अच्छ अच्छे काम की है जब वो भाशन देते हैं सब लोग उनके भाशन के लिए बैठे ही रहते हैं जब तक उनका भाशन नहीं होता और सो बहुत ही अच्छा है ओटत एंड़ााए देखा जायतो जो सब सब बड़ी संपोर्ट जो पत नहीं की और से मिलती है वह सब्सबड़ी संपोर्ट उतियों मुझे बहर पूर संपोर्ट рं की तरफ से मिली है जब से मेरी शादी हुई है, शादी होकर आई हूँ मैं इस घर में तो मैं बहुत खुश हूँ, बहुत अच्छे तरीके से रखते हैं मेरे को सभी घरवाले यहाँ पर और अपने अस्बेंट के साथ मैं जाती आती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, इनके अंदर जो बहुत खाशियत है, जो सभी को जोड़कर चलते हैं समाज मैं घर में रहूं तो, ना रहूं तो, अब कौन आज मी है रात को सोते वक्व लाइट जलाना पसंद करेगा, मगर मैं अपना काम पूरी लाइट जला के करता रहता हूँ और वो अपना नींद लेती रहती है, यह नींद का वो डिरामा करती रहती है, मगर यह बहुत बड़ी सपोर्ट है, किसी भी व्यक्ति की पत्नी अगर चाहे घर में पत्ता हिल नहीं सकता, मगर अगर हमारे जैसे लोग जितना भी कुछ कर पाते हैं, वो सीधी सी बात यह है, परिवार से, खास्तों से, पत्नी से उनको सपोर्ट बिलता, तब ही वो कर पाती हैं, वो मेरे साथ जाती भी है, प्राया मैं उनको अपने साथ रखता हूं, साथ रखता हूं अपने, और एक तो मेरे बार में बड़ा पहले मशूर था, कि जब मैं डाड़ी रखता था, तो मेरी डाड़ी, मेरी गाड़ी और मे हाई को लिए यह साज्शाइए बदलाव ला सकती है यह इशले कहह रहा हूं कि को निशाहमारे हमारे लिए फ्लिय जो सरकार मीं स्र्द दे रही है वह हमारे काम की नहीं है जो तो शड्यंत्र के तहट जो हमारी शिक्षा तो खतम कर दी गई उन्होंने अपने बच्चों के लिए प्राइवेट स्कूल्स खोर लिए अब हमारे बच्चों को हम अपनी शिक्षा नहीं दे पा रहे हैं खुद नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि साधनी समाध है मगर हमारे अपने खुद के इनिशेटिव ना लेने की वएसे हो क्या रहा है कि सरकार के प्रोध साहन की वजे से मीडिया के प्रोध साहन की वजे से हमारी PD को जिसको IS बनने के लिए, टेकनिशन बनने के लिए, वैग्यानिक बनने के लिए कंप्यूटर एक्सपर्ट बनने के लिए प्रयास करना चाहिए था अब वो कावण ले जाने के काम में लगे हुए हैं वो मंदिरों के अंदर भंडारा खाने के लाइन में लगे हुए हैं तो यह सारा जो अंद्विश्वास का घटा टोप जो आकास चाया हुआ है अमारे परत्मान युवापीडी है उसको तारकिक बनाना है उसको वैज्ञानिक सोच वाला बनाना है उसको प्रैक्टिकल बनाना है यह एजुकेशन से होगा और कौन से एजुकेशन जो एजुकेशन हम देंगे उधार की एजुकेशन से हम अपने बच्चों को तो कावर ढोने व बच्चों से बड़ी उम्मीद है अगर वो अन्दुश्वास वाले रास्ते से बच कर चलें तो आज जैसा भी अच्छा या बुरा आपके सामने यह शांति सुरू बोध है यह अपने माता-पिता के कारण मेरे तो कामना है कि जैसे माता-पिता मुझे मिले सब को मिले इतनी पर्तिष्ठा इतनी धन संपत्ति हर एक उलात को नहीं मिलती जितनी हमें मिली माता और पिता दोनोंने बरपूर सहयुक किया जब भी मैं पैसे मांगता कभी मना नहीं किया कभी यह लिए पूछा काय के लिए पैसे चाहिए डाग टिकिट खरिद रहे हैं सिक्के लाने हैं नक्षे लाने हैं लाला जी दस रुपे लो यह लो पहले बुक फेर में गया दस रुपे लेकर किताब भी दस रुपे की थी उससे पहले मैंने दो रुपे की किताब खरिद ली थी वापिस आना पड़ा फिर का लाला जी दस रुपे दो यह ले वो तंगी का समय जब लोगों के पास दो रुपे नहीं होते थे पिता जी मांगती दस रुपे देते थे ऐसे बाप सब को मिलें आज वो नहीं है बगर मुझे एक चीज का संतोष जरूर है कि मेरे पिता जी के प्राण मेरी गोद में निकले मेरी मा की जान मेरी गोद में निकली आज की जिस ओलाद माबापों को पहचानने से मना करती हैं उनका प्राकतिक जो दायतु बनता है उसको निभाने से मना करती हैं ऐसा ख्यर किसी दुस्वन के घर में भी नाये मगर मुझे माता पिता का पूरा जब कि हम तीन भाई थे एक बहन थी मुझे ये गोड़ों मिला कि मैंने अपने माँ को अपने पास रखा अपने पिता को अपने पास रखा ये तो अपना रिष्टा पारिवारिक मगर एक माँ बाप हमारे और हैं जो सामाजी कहें, वो बाब कोन है, माबा साइब ना कम बेट कर, और मा कोन है, मा है, रमा बाइम बेट कर, आज में सुबा बैटा बैटा चित्र फाइनल कर रहा था, कर्पना लोक में था, रमा बाइम बेट कर, कि पती हमारे बाबा साइब अमरीका गए हुए थे, वो बिमार पड़ी थी, बच्चा भी बिबार था, उन्हें सपना आया माता जी को, कि मेरे मालिक तु विदेश में है और तु बिमार है, नहीं मालूम तु कंडे लेने जाएगी, उपले लेने जाएगी, गोबर लेने जाएगी, तेरी रास्त में तिरी जान निकल जाए, तो लकडियां बिनने जाएगी, तेरी वहाँ जान निकल जाए, तो वो एक करती है कि तेरा प्रादान तो हो गया अपने मालिक की इंत्जार करते करते तेरी जान निकल गई तो उसके मुँझ से एक ही शजब निकला रुमा बाई कह रही हैं के कागा कागा कहते हैं कव्वे को के कागा चुन खाई हो चुन खाई हो मास तो नामत खाई हो मोभिआ मिलन की आस तो यह चित्र सुबा जो फाइनल हुआ अपने सामाजिक माता-पिता की याद में बहुत जल्दी अब इसको दिमाग में फाइनल हो गया अब यह कागज पर आना बाकि है माबाप का संसार में भगवान बुद्ध ने कहा है माबाप का कर्ज उतार नहीं सकता आप अपने प्राणों की बाजी लगा दे तो नहीं उतार सकता मगर माबाप अगर गल्त रास्ते पर हो तो संतान का ये दायत उबनता है वो उसको सही रास्ते पर लाकर उनके पिर्ती अपना सच्चा नियम निभावें, सच्चा दायत निभावें, यद पी हमें ऐसा मोका मिला नहीं, माता और पिता जैसे हमें मिले, मेरी काम ना है, हरे को ऐसे सहयोगी माता पिता मिले, ऐसे मार्क दर्शक माता पिता मिले, ऐसे सम्मानित, ऐसे संपन माता पिता मिले जैसे हमें मिले आज इस अफसर पर मैं समझता हूँ ये शब्द बहुत है SM News के बारे में बताने कर दो बहुत है और समय कम है कारण ये है कि आज हमारे समाज में YouTube चैनल बहुत हैं मगर हर एक चैनल की अपनी अलग अलग पहचान है मगर जो पहचान SM News ने बनाई है वो काबिल तारिफ है कारण ये है कि मैं कुछ समझदार लोग के साथ उठता बैठता हूँ और मैंने Human Behavior का भी काफी अच्छी study की हुई है इसलिए मैं कह सकता हूँ कि जो आपके पृश्ब होते हैं जो सुरेंदर जी के सवाल होते हैं जो बात करने का तरीका होता है जिन शब्दों का ये परियोग करते हैं जिन मुद्दों को ये बड़ी तत्परता से उठाते हैं और समालते हैं वो बानगी तो देखते ही बनती है ये चीजे विरले दुलब हैं आज भरत वर्ष में SM News जैसे News चैनल्स की जरूरत है जब जब तक जिम्मेदार पत्रकारिता का उदे होगा तब तक समाज का सार्थक दिशा में निर्मार होगा आज समाज को जगाने की जरूरत है जो SM News चैनल बहुत अच्छे तरीके से पोजिटिविटी की साथ उसको जगा रहा है निगेटिविटी से समाज का नाश होता है न तो जगीटिविटी से होता है और SM News चैनल की सबसे बड़ी ताकत सबसे बड़ी दौलत सबसे बड़ी पहचान उसकी पोजिटिविटी है और मेरी ये कामना है कि भाई स्वनेंदर जी इस पोजिटिविटी को इसी तरीके से बरकरार रखना बलकि इसको बढ़ाना तो इसस आगे आने वाले समय में अनुकूल माहूल बनेगा दूसरे चैनल्स भी इस पोजिटिविटी के रास्ते पर चलेंगे और समाज के कल्यान के मार्क पर सहयोगी बनकर उबरेंगे